का हाल बा तोहार। आज मैं बनाने जा रहा हूँ देसी DIY turtle pond. Turtles बहुत क्यूट, बहुत प्यारे होते हैं, इनको पालना भी बहुत आसान होता है, ये हार्डी एनिमल्स होते हैं। टर्टल्स पानी और ज़मीन दोनों जगह पे काफ़ी आसानी से रह सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं अपने टर्टल्स के लिए देसी DIY turtle pond बनाने वाला हूँ, जहाँ पे टर्टल्स के लिए सूखा जगह भी होगा, जहाँ पे धूप सेक सकते हैं, बास्किंग कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, आराम कर सकते हैं। साथ ही इनके लिए स्विमिंग के लिए, तैरने के लिए भी काफ़ी बड़ा एरिया रहेगा। तो Turtal Pond बनाने के मुझे ढेर सारी चीज़ें चाहिए होंगी और सारी चीज़ों को मैंने जुटा लिया है। बस एक चीज़ अभी तक नहीं मिल पाया, वो है आपका लाइक और सब्सक्राइब। तो इस वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब। तो Turtal Pond बनाने के लिए ढेर सारी चीज़ों का ज़रूरत होगा। सबसे पहले एक हमें बड़ा सा टब चाहिए होगा, जहाँ पे हम ये सभी चीज़ों को सजाएंगे और एक प्यारा सा देसी DIY turtle pond बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने ये बड़ा सा ये एक रेक्टेंगुलर डलिया, बास्केट, टब, आप जो भी बोलिए, इसको ले लिया है। साथ ही मैंने कुछ पत्थर भी लिए हैं जिनसे मैं अपने टर्टल के लिए बास्किंग एरिया और फीडिंग एरिया बनाऊंगा, जहां पे टर्टल्स पानी से बाहर निकल के आराम कर सकते हैं। साथ ही मैं कुछ प्लांट्स भी लगाऊंगा, कुछ प्लांट्स नहीं, बस एक यही लकी बैम्बू लगाऊंगा। लकी बैम्बू इंडोर भी रह लेता है, कम लाइट में भी रह लेता है, तो इसी को मैं यूज़ करने वाला हूँ। और ये एक लाइव पौधा भी हो जाएगा, जिंदा पौधा भी, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा और खूबसूरत लगेगा। लेकिन मैं इसे इस तरह ग्लास के साथ ही नहीं लगाने वाला हूँ, क्योंकि ग्लास टूट सकता है पत्थरों के बीच में लग के। तो इसे हम शिफ्ट करने वाले हैं इस छोटे से प्लास्टिक के गमले के अंदर। ये गमला बहुत बढ़िया है इसके लिए, अभी इसका जो ग्रोथ है उस हिसाब से ये गमला बहुत बढ़िया है। इसके अंदर लगा के Turtal Pond के साथ हम इसको सेट कर सकते हैं। लेकिन ये इस गमले में जा क्यों नहीं रहा है, मैं बार बार ट्राई कर रहा हूँ, ये जा क्यों नहीं रहा है। एक दो तीन, Finally ये इस गमले के अंदर सेट हो गया है और दिख भी बहुत प्यारा लग रहा है। छोटे से गमले के अंदर छोटा सा लकी बैम्बू आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो पहला काम तो पूरा हो गया, अब बढ़ते हैं अगले काम की ओर। इस लकी बैम्बू को मैं यहाँ इस कोने में लगाने वाला हूँ। यहाँ से एक बहुत ही अच्छा ये लुक देगा और साइडों में इसके मैं पत्थरों को सेट करूँगा, जहाँ पे टर्टल बास्किंग कर सकता है, धूप सेक सकता है, खाना खा सकता है या रेस्ट भी कर सकता है। जब भी आप टर्टल्स के लिए कोई बास्किंग एरिया बनाए तो बास्किंग एरिया बनाने के लिए आप कोई हल्का या फिर ऐसा चीज़ इस्तेमाल मत कीजिए जो कि पानी में फ्लोट करता रहे और टर्टल्स पे चढ़े तो वो टूट जाए, या बहुत सारे लोग जालियों का इस्तेमाल करते हैं। तो उससे बढ़िया है आप पत्थर इस्तेमाल कीजिए। पत्थर बहुत ही जल्दी हीट को एब्जॉर्ब भी करता है और जब टर्टल बास्किंग के लिए ऊपर आएगा तो उसको काफ़ी आराम भी रहेगा, वो काफ़ी अच्छे से बास्किंग भी कर सकता है पत्थर के ऊपर। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पे कुछ पत्थरों को सेट किया। सबसे पहले तो लकी बैम्बू को कोने में रख के और साइडों से ढेर सारे पत्थरों को सजा दिया। मैंने पत्थरों को इस हिसाब से सेट किया है जिससे टर्टल्स को चढ़ने में, ऊपर चढ़ के बैठने में, रेस्ट करने में आसानी होगा। अब आप देखिए यहाँ से आप अब आपको क्लियर दिखेगा कि मैंने किस हिसाब से इसको सेट किया है। लकी बैम्बू के नीचे भी काफ़ी अच्छा स्पेस है और इधर मैं टर्टल्स को फीडिंग करने का सोच रहा हूँ, यहाँ पे खाना दूंगा और बाकी का एरिया यहाँ पे टर्टल स्विम करेंगे, तैरेंगे अपना पानी में मस्त। जब हम शॉप से टर्टल खरीद कर लाते हैं तो उस समय टर्टल का साइज़ काफ़ी छोटा होता है और उनको बेयर बॉटम में खाली जो टैंक रहता है या फिर अगर आप इस तरह का pond बना रहे हैं तो वहाँ पे तैरने में उनको थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो इसीलिए आप नीचे पानी के नीचे पत्थरों को सेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने वाइट पत्थर इस्तेमाल किए हैं। ये पत्थर दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत है और ये यहाँ पे बहुत प्यारे लुक भी दे रहा है। साथ ही टर्टल्स इसके ऊपर काफ़ी आसानी से स्विम कर सकते हैं। अगर पूरा बेयर बॉटम रहे, खाली रहे, तो वहाँ पे उनको तैरने में थोड़ा दिक्कत होगा, उनका पाँव वगैरह फिसलेगा, लेकिन इन पत्थरों के ऊपर वो काफ़ी आसानी से पकड़ बना सकते हैं और ऊपर भी चढ़ सकते हैं और पानी में काफ़ी आराम से तैर भी सकते हैं। लेकिन ऊपर जब वो चढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देखिए काफ़ी सारे पत्थरों में आपको छोटे-छोटे से होल्स स्पेस दिख जाएंगे। तो मुझे डर था कि कहीं टर्टल्स इसके थ्रू अंदर फंस ना जाए, तो इसीलिए मैंने इन खाली जगहों पे छोटे-छोटे पत्थर को लगा दिया, जिससे कि टर्टल्स इसके अंदर ना जा पाए। ऊपर इतना अच्छा प्यारा स्पेस है तो ऊपर ही टर्टल्स जाएं, नीचे ये अगर फंस जाएंगे तो बड़ा बुरा लगेगा। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इतना सारा पत्थर लगा दिया तो ऊपर से टर्टल काफ़ी आसानी से एस्केप कर सकता है, भाग सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि मैंने उसका भी कुछ जुगाड़ करके रखा है। अगर आप इतना मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो आप एक इस तरह का डब्बा लीजिए और बीच में एक पत्थर रख दीजिए बड़ा सा, वो भी आपका एक Turtal Pond बन जाएगा। लेकिन उसमें आपको पानी रेगुलरली चेंज करते रहना होगा, बदलते रहना होगा। तो इसीलिए मैंने ये फिल्टर परचेज किया है। ये बेसिकली Turtal Pond के लिए ही फिल्टर बना हुआ है। इसका प्रेशर भी ज़्यादा नहीं है और ये पानी को काफ़ी अच्छे से क्लीन भी करता है। आप रुको तो मैं इसको चला के भी आपको दिखाऊंगा। अभी मैं इस फिल्टर को यहाँ पे सेट करने वाला हूँ इस जगह पे, ताकि काफ़ी स्पेस रहे पत्थर और इसके बीच में, फिल्टर के बीच में, ताकि टर्टल्स इसके थ्रू एस्केप ना कर सके, भाग ना सके। फिल्टर के साथ मुझे छोटा सा डंडे भी मिला था जो कि इसे सेट करने के लिए है, एक जगह पे टिकाने के लिए है। लेकिन जो पीछे, लेकिन इसके बिना भी ये यहाँ पे सेट हो गया है, तो इसे लगाने का कोई ज़रूरत नहीं मुझे दिखता है। फिर भी इसे यहाँ पे पीछे लगा देते हैं, नहीं तो ये कहीं खो जाएगा। तो हमारा Turtal Pond तो लगभग कंप्लीट हो गया है, लेकिन टर्टल को पसंद होता है सबसे ज़्यादा पानी, तो पानी डालते हैं इसके अंदर। पानी के बिना ये Turtal Pond कंप्लीट नहीं होगा। तो मैंने ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही पानी भरा। अगर आप भी छोटा टर्टल ला रहे हैं तो उसको थोड़ा ही पानी दीजिए, जितना कि डेढ़ से दो इंच के टर्टल के लिए पानी चाहिए, मैंने उतना ही भरा। तो अब जाके हमारा देसी DIY Turtal Pond बिल्कुल रेडी हो गया है। सारी चीज़ें इसमें है जो कि एक टर्टल को सर्वाइव करने के लिए चाहिए। छोटे टर्टल को, बड़े टर्टल का बात मैं नहीं कर रहा हूँ, बड़े के लिए आगे कुछ करेंगे हम, लेकिन छोटे टर्टल के लिए जो चाहिए वो सब कुछ यहाँ पे है। पौधे भी यहाँ पे हैं, वो भी जिंदा वाले पौधे। साथ ही इनके लिए काफ़ी अच्छा बास्किंग एरिया, सूखा जगह है जहाँ पे ये आराम कर सकते हैं, खाना खा सकते हैं, सो सकते हैं, मस्त यहाँ पे चिल कर सकते हैं। इसके अलावा इनके लिए काफ़ी अच्छा बड़ा सा स्विमिंग एरिया है, तैरने के लिए जगह है, पानी है। पानी भी मैंने ज़्यादा नहीं रखा है। यहाँ पे आप देखिए मैं अपना उंगली डिप कर रहा हूँ। अगर पत्थरों के ऊपर से मैं पानी को नापूँ तो बिल्कुल आप देखिए मेरा एक जो छोटा सा उंगली का हिस्सा है वो भी पूरा नहीं डूब रहा है।
एक इंच से भी कम ये ऊंचा है और अगर पत्थरों के नीचे से मैं नापूं तो डेढ़ इंच के करीब इसमें पानी है। मेरे हिसाब से इतना पानी काफ़ी है। अगर टर्टल्स को और पानी चाहिए होगा तो मैं बाद में भर दूंगा, अभी तो बस यही है। और अगर फ़िल्टर का बात करें तो ये बना ही है Turtal Pond के लिए, टर्टल टैंक के लिए, क्योंकि टर्टल टैंक में, Turtal Pond में पानी का लेवल कम रहता है, तो उसी हिसाब से ये फ़िल्टर डिज़ाइन है। इसमें भी आप देखिएगा नीचे बस थोड़ा सा ही जगह है जहाँ से पानी ये खींचता है और ऊपर से बिल्कुल हल्का सा पानी बहुत कम प्रेशर में निकलता है। मैं आपको इसे पहले ऑन कर लेता हूँ तब आपको दिखाता हूँ। एक हाथ से ऑन करना इसे थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करता हूँ। हमारा फ़िल्टर शुरू हो गया है और ये बहुत ही अच्छे से पानी को खींच रहा है और क्लीन करते हुए ऊपर से निकाल रहा है। बिल्कुल एक पतली सी धारा नीचे गिर रही है। ये पानी में उतना प्रेशर भी नहीं बना रहा है, बिल्कुल हल्का हल्का पानी हिल रहा है। तो अब जाके हमारा देसी DIY turtle pond बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। छोटे टर्टल को जो जो चीज़ें चाहिए सारा कुछ इस DIY pond के अंदर अवेलेबल है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसके बिना ये Turtal Pond सूना है, अधूरा है, वो है टर्टल। वही अभी मेरे पास नहीं है। उसके लिए मैं सॉरी आप सभी को बोलना चाहूँगा, क्योंकि मैंने बहुत ट्राई किया, बहुत जगहों पे ढूंढा भी, पिछले एक दो महीने से मैं लगा हूँ, लेकिन कहीं से भी मुझे टर्टल्स नहीं मिल रहा है। अभी भी मैंने कुछ दुकानों पर ऑर्डर दिया है, देखते हैं टर्टल्स कब तक मुझे मिलते हैं। लेकिन टर्टल्स के लिए मैंने सारा कुछ पहले से ही रेडी करके रखा है। उनको जो pond चाहिए, जैसा इन्वायरमेंट चाहिए, वो मैंने सारा कुछ बना दिया है। साथ ही उनका मेडिसिन, फूड सारा कुछ मैंने पहले से ही परचेज़ करके रख लिया है। बस अब इंतज़ार है तो टर्टल्स का, देखते हैं कब तक वो मेरे पास आते हैं। अभी तो बस इंतज़ार ही कर सकते हैं। मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि थोड़ा प्रार्थना कीजिए कि टर्टल्स हमारे पास जल्दी आ जाएं। टर्टल्स जैसे ही मेरे पास आएंगे फिर मैं तुरंत ही आपको दिखाऊंगा। लेकिन अभी फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये देसी DIY turtle pond पसंद आया तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और टर्टल्स के लिए प्लीज़ थोड़ा सा भगवान से प्रार्थना कीजिए। और टर्टल्स को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.